दोस्तों आप सभी को हमारे इस video में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि जब अपने Android phone के अंदर button shortcut setting open करते हैं तो वहां पे आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाती है, यानी कि इस सेटिंग के अंदर आपको एक सेटिंग देखने को मिलती है। सिस्टम कंट्रोल के बाद आपको एक सेटिंग देखने को मिलती है, यहाँ पे देखने को मिल जाती है ऑटोमेटिक डिसेबल नेविगेशन बटन, यानी कि जो यहाँ पे आपका जो नेविगेशन बटन होता है इसे आप ऑटोमेटिक डिसेबल कर सकते हो, यानी कि ये काम करना बंद कर देगा। कैसे काम करना बंद करेगा वही मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों आज का video कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। अब यहाँ पे आपको करने के है अपने Android phone के अंदर सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करना है बटन शॉर्टकट सेटिंग्स, या आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको एडिशनल सेटिंग्स के नाम से आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा। आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको बटन शॉर्टकट सेटिंग्स, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है automatically disable navigation button setting आपको देखने को मिल जाता है। तो इस सेटिंग से क्या होता है, जैसा यहाँ पे आपको पूरी तरीके से आपको बताया गया है, तो यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको automatically disable navigation button when using selected apps, double tap any navigation button to re enable हो जाएगा। यानी कि इसका अर्थ ये है कि यहाँ पे आपके सारे के सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन के लिए अपना नेविगेशन बटन को डिसेबल कर सकते हो। जैसे यानी कि हम अमेजन को ओपन करें और उसके बाद यहाँ पे अमेजन को ओपन करने के बाद वहां पे आप नेविगेशन बटन को डिसेबल करना चाहते हो तो आप डिसेबल कर सकते हो। जैसा यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं यहाँ पे अपने व्हाट्सएप पे यहाँ पे अप्लाई करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मैं अपने व्हाट्सएप को देख लेता हूँ कहाँ पर है। तो ये रहा मेरा व्हाट्सएप, तो मैं यहाँ पे व्हाट्सएप पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखने को मिलेगा ऑलवेज डिसेबल और यहाँ से नेवर डिसेबल और यहाँ से देखने को मिल जाएगा आस्क टू डिसेबल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर आप ऑलवेज डिसेबल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका ये सेटिंग लागू हो जाएगा। उसके बाद आस्क टू डिसेबल यानी कि कभी-कभी ये सेटिंग आपका लागू हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ऑलवेज डिसेबल पे क्लिक किया, उसके बाद आपको यहाँ से कैंसिल कर देना है। कैंसिल करने के बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ मैं आपको बताने वाला हूँ, तो यहाँ पे आपको और भी देखने को मिलता है double tap any navigation button to re enable, यानी कि जब आपका यहाँ पे व्हाट्सएप यहाँ पे बैक नहीं होगा, यानी कि कोई भी बटन काम नहीं करेगा, उसके तुरंत बाद आप यहाँ पे डबल टैप कर देते हैं तो नेविगेशन का जो आपको यहाँ पे इनेबल किया था वो पूरी तरीके से डिसेबल हो जाएगा। तो इस सेटिंग से इतना ही परिवर्तन पड़ता है, छोटा सा परिवर्तन पड़ता है। आप इस सेटिंग को अपने हिसाब से यूज कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।